हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट लेटर आया है जो कि UPSSSC के चेयरपर्सन है प्रवीर कुमार सर, उनके द्वारा उत्तर प्रदेश शासन के अनुसचिव देवेश चतुर्वेदी जी को लिखा गया है, माफ कीजिए अपर मुख्य सचिव देवेश चतुर्वेदी सर को लिखा गया है। लेटर देखिए पुराना है, लेकिन इसमें कोर्ट केसेस से संबंधित जो हम बात कर रहे थे कि कैसे कैसे ऑर्डर्स आए हैं उसके बारे में काफ़ी बात की गई है, थोड़ा सा ये देख लेते हैं। आपको अवगत कराना है कि सर्वोच्च न्यायालय में आयोग के advocate on record Shri M R Shamshad द्वारा दिनांक तेरह दो दो हज़ार चौबीस को अपराह्न में दूरभाष पर मौखिक रूप से अवगत कराया गया कि दिनांक तेरह दो दो हज़ार चौबीस को माननीय सर्वोच्च न्यायालय में विचाराधीन विशेष अनुज्ञा याचिका या स्पेशल लीव पिटीशन पच्चीस आठ सौ अट्ठाईस दो हज़ार तेईस श्रीधर यादव बनाम उत्तर प्रदेश राज्य व अन्य में दायर मिसलेनस एप्लीकेशन दो सौ छिहत्तर ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस में सुनवाई के दौरान माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दी गई सॉरी की जाने वाली राजस्व लेखपाल की भर्ती के संबंध में कोई अग्रेतर कार्यवाही ना किए जाने के निर्देश पारित किए गए। तो तेरह तारीख को जो सुनवाई हुई थी आपको पता होगा, उसमें उन्नीस दो दो हज़ार चौबीस तक के लिए इस पर स्टे लगा दिया गया था एक हफ्ते के लिए कि तब तक आप इस पर कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। वही इनको एम आर शमशाद द्वारा बताया गया। सूच्य है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश द्वारा प्रेषित आठ हजार पचासी पदों के अधियाचन के सापेक्ष सात हजार आठ सौ सत्तानवे पदों पर राजस्व लेखपालों का अंतिम चयन परिणाम तीस बारह दो हजार तेईस को घोषित कर चयनित अभ्यर्थियों की संस्तुतियां छह एक दो हजार चौबीस को प्रेषित की जा चुकी हैं राजस्व विभाग को। यह भी सूच्य है कि आयोग द्वारा तीस बारह दो हजार तेईस को जब उक्त परिणाम घोषित किया गया था उस समय इस परिणाम के संबंध में किसी भी न्यायालय में कोई भी स्थगन आदेश, स्टे ऑर्डर अथवा निषेध आदेश या रेस्ट्रेंट ऑर्डर उपलब्ध नहीं थे, इसीलिए आयोग ने इसका रिजल्ट जारी कर दिया। आयोग द्वारा परिणाम घोषित किए जाने संबंधी विज्ञप्ति में भी स्पष्ट रूप से उल्लेख किया गया था कि उक्त परिणाम विभिन्न न्यायालयों में लंबित अथवा भविष्य में योजित होने वाली याचिकाओं, अपीलों के आदि में पारित होने वाले निर्णय के अधीन होगा। उक्त स्थगन आदेश की जानकारी प्राप्त होते ही उसी दिन दिनांक यानी तेरह तारीख को ही जब ये आपका स्टे ऑर्डर आया था, आयोग की आपात बैठक आहूत की गई, जिसमें प्रकरण की महत्ता, संवेदनशीलता व माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा निकट भविष्य में आयोजन हेतु प्रस्तावित नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम के दृष्टिगत माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पारित उक्त स्थगन आदेशों को अपास या वैकेट कराए जाने की तात्कालिकता के दृष्टिगत आयोग द्वारा सर्वसम्मति से उक्त वाद की उच्चतम स्तर पर एवं अधिकतम प्रभावी पैरवी सुनिश्चित किए जाने हेतु भारत के महान्यायाधिकर्ता यानी solicitor general of India Shri Tushar Mehta को आबद्ध किए जाने का निर्णय लिया गया कि श्री तुषार मेहता जी हमारी तरफ से इस केस में पैरवी करेंगे। किसके लिए? जो तेरह तारीख को ऑर्डर आया था उसको वैकेट करने के लिए।
आयोग के उक्त निर्णय के क्रम में अधो हस्ताक्षरी स्वयं एवं सचिव आयोग दिनांक चौदह दो दो हजार चौबीस को ही नई दिल्ली प्रस्थान कर गए, यानी चौदह तारीख को नेक्स्ट डे जो आयोग के सचिव हैं वो दिल्ली गए थे सुप्रीम कोर्ट, तथा आयोग के एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड के माध्यम से भारत के न्यायाधिकर्ता solicitor general of India Shri Tushar Mehta ji से संपर्क किया तथा प्रकरण के तथ्यों से आपको एवं मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन श्री दुर्गा शंकर मिश्र जी को भी अवगत कराया गया था इस मीटिंग के बारे में। आयोग एवं मुख्य सचिव के व्यक्तिगत हस्तक्षेप एवं अनुरोध के आधार पर महान्यायाधिकर्ता श्री तुषार मेहता द्वारा उक्त प्रकरण में आयोग की ओर से उपस्थित होने के लिए सहमति व्यक्त की गई, यानी सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया ने कहा कि हाँ मैं अवेलेबल हूं इस केस को लड़ने के लिए। आपके स्तर से भी दिनांक चौदह दो दो हजार चौबीस को ही प्रदेश शासन की ओर से प्रकरण की पैरवी हेतु अपर महाधिवक्ता श्री शरण देव सिंह ठाकुर को आबद्ध किए जाने का निर्देश जारी किया गया था, यानी सरकार की तरफ से भी इसमें एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड को भेजा गया था। तो देखिए ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, सरकार और शासन दोनों ही इसके लिए बहुत सीरियस थे। प्रकरण की तात्कालिकता के दृष्टिगत दिनांक पंद्रह दो दो हजार चौबीस, अब अगले दिन की बात हो रही है, तेरह चौदह पंद्रह की बात हो रही है, दोपहर दो बजे भारत के महान्यायाधिकर्ता यानी सॉलिसिटर जनरल श्री तुषार मेहता द्वारा सर्वोच्च न्यायालय की संबंधित बेंच के समक्ष प्रकरण को मेंशन किया गया। मेंशन मैंने आपको बताया था अर्ली हियरिंग के लिए होता है और इसको जल्दी लिस्टिंग का इसकी कराई गई तथा प्रकरण की शीघ्र सुनवाई, सुनवाई हेतु अनुरोध किया गया। आयोग की ओर से महान्यायाधिकर्ता के परामर्श अनुसार शपथ पत्र भी तैयार कराकर पंद्रह दो दो हजार चौबीस को ही माननीय सर्वोच्च न्यायालय में दाखिल किए जाने हेतु आयोग के एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड यानी एम आर शमशाद जी जो है उनको उपलब्ध करा दिया गया था। आपने ऑफिशियल देखा होगा कि सोलह तारीख को ही शाम को रिप्लाई करके मैंने एक फोटो डाला था टेलीग्राम में, तो सोलह तारीख को ये रिप्लाई फाइल कर दिया गया था, यही यहां पर लिखा है। इसके द्वारा प्रकरण की सुनवाई की अगली तिथि उन्नीस दो दो हजार चौबीस को निर्धारित कर दी गई थी। अगला देखते हैं पेज। दिनांक उन्नीस दो दो हजार चौबीस को भारत के महान्यायाधिकर्ता यानी सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता द्वारा लगभग पच्चीस मिनट तक चली सुनवाई में विस्तार से आयोग की ओर से प्रकरण से संबंधित सभी तथ्यों को रखा गया व माननीय न्यायालय से स्थगन आदेश को अपास्त यानी वैकेट किए जाने का अनुरोध किया गया था। इस संबंध में शासन की ओर से नियुक्त advocate on record Shri Harish Pandey का पत्र दिनांक उन्नीस दो दो हजार चौबीस जो कि आपको संबंधित है, यहाँ पर अपर सचिव जी की बात हो रही है, वह आयोग के advocate on record M R Shamshad की ईमेल जो उनके द्वारा भेजी गई है ऑर्डर पे क्लैरिफिकेशन देने के लिए अवलोकनीय है, जिससे स्पष्ट है कि महान्यायाधिकर्ता महोदय द्वारा माननीय न्यायालय को स्पष्ट रूप से अवगत कराया गया कि उक्त परिणाम से संबंधित माननीय उच्च न्यायालय की लखनऊ अथवा इलाहाबाद बेंच में लंबित किसी भी याचिका से कोई स्थगन आदेश पारित नहीं किए गए हैं, यानी ना तो इलाहाबाद हाई कोर्ट से ना ही उसकी लखनऊ बेंच से इस परिणाम पर कोई स्टे ऑर्डर या रेस्ट्रेंट ऑर्डर जारी किया गया है। और इन वादों में विचाराधीन प्रश्नों के संबंध में या तो आयोग के पक्ष में निर्णय पहले ही हो चुका है सिंगल बेंच या डबल बेंच में, या आयोग द्वारा स्वयं अपने स्तर से ही प्रश्नों को निरस्त करते हुए सभी अभ्यर्थियों को पूर्णांक प्रदान किए जा चुके हैं। यानी ये बात हो रही है यहाँ पर सोलर वाले प्रश्न की, और इसके अलावा एक जीवनपति वाले में भी दिया गया था पहले ही। किसी भी प्रकरण में आयोग के विरुद्ध कोई विपरीत आदेश नहीं है तथा आयोग द्वारा घोषित परिणाम उक्त याचिकाओं में पारित होने वाले निर्णयों के अधीन ही रहेगा। साथ ही उनके द्वारा इस बिंदु पर भी बल दिया गया कि प्रदेश में राजस्व लेखपालों की भारी कमी के दृष्टिगत कार्यवाही के लगभग 8000 नवचयनित लेखपाल अभ्यर्थियों को नियुक्ति प्रदान किया जाना अति आवश्यक है, यानी वेरी नेसेसरी है। लेकिन यहाँ पर आप भूल गए हैं एक पॉइंट, वो जो अपॉइंटमेंट वाला आया था वो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो हमारे अगेंस्ट में चला गया कि अपॉइंटमेंट अभी हुआ है या नहीं हुआ है। तो वहां पर जो आया कि अभी प्रक्रिया चल रही है, अपॉइंटमेंट नहीं हुआ, उससे थोड़ा सा एक निगेटिव ऑर्डर हमारे खिलाफ आ गया था। भारत के महान्यायाधिकर्ता सॉलिसिटर जनरल श्री तुषार मेहता जी द्वारा प्रकरण में की गई प्रभावी बहस के बावजूद माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पूर्व में निर्गत स्थगन आदेशों को अपास्त नहीं किया गया है। तो यहाँ पर क्लियर है, देखिए, और अंडरलाइन भी किया हुआ है साइड से। अपितु अपने आदेश दिनांक उन्नीस दो दो हजार चौबीस जो कि प्रतिलिपि है, जो कि बीस दो दो हजार चौबीस की रात्रि में अपलोड हुआ है, माननीय उच्च न्यायालय हेतु इस आशय से निर्देश दिए गए हैं कि वे चार सप्ताह के अंदर दिनांक इक्कीस ग्यारह दो हजार तेईस के पूर्व से लंबित सभी याचिकाओं अपीलों का अंतिम रूप से निस्तारण सुनिश्चित कराएं। यहां पर भी देखिए यही लिखी है बात, इक्कीस ग्यारह दो हजार तेईस से पहले के जितने भी केस हैं उसको आप नेग्लेक्ट करें या निगेट करें। माननीय उच्च न्यायालय द्वारा इन याचिकाओं में पारित किए गए निर्णयों से माननीय सर्वोच्च न्यायालय को दिनांक बाईस तीन दो हजार चौबीस को अवगत कराया जाए। यानी इनमें जो भी ऑर्डर आते हैं उसकी पूरी डिटेल आप सुप्रीम कोर्ट को देंगे बाईस मार्च को, जब तक हमारा स्टे बरकरार है। माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा यह भी आदेश दिए गए हैं कि इस परीक्षा से संबंधित दिनांक इक्कीस ग्यारह दो हजार तेईस के बाद दायर की गई किसी भी याचिका पर विचार ना किया जाए। अब देखिए एक थोड़ा सा डाउट सबसे ज्यादा जो बच्चों को ये आ रहा है कि अगर सोलर वाले प्रश्न में सुप्रीम हाई कोर्ट यानी हम लोग जीत जाते हैं मान लीजिए, तो क्या इसको डब, अ, सुप्रीम कोर्ट में फिर चुनौती दी जाएगी श्रीधर यादव के द्वारा? यहां पर बहुत डाउट है, लेकिन जिस तरीके से देखिए लिखा है कि इक्कीस ग्यारह दो हजार तेईस के बाद दायर की गई किसी भी याचिका पर विचार नहीं किया जाएगा, तो उन्हें तो कुछ ना कुछ रिट पिटीशन तो डालनी पड़ेगी अगर चैलेंज करना है, तो मुझे नहीं लगता वहां पर अब ये दाखिल करने का इन्हें मौका मिलेगा। माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए निर्देशों के क्रम में आयोग स्तर से उच्च न्यायालय की लखनऊ व इलाहाबाद बेंच में नियुक्त अधिवक्ताओं को इस आशय से निर्देश दे दिए गए हैं कि वे माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पारित आदेशों से माननीय उच्च न्यायालय को अवगत कराते हुए प्रकरण से संबंधित समस्त लंबित रिट याचिकाओं अपीलों की शीघ्र सुनवाई हेतु अनुरोध करें। ठीक है, तो देखिए लखनऊ बेंच के में भी जो पेंडिंग केस है और इलाहाबाद बेंच में भी जो पेंडिंग केस है, दोनों की यहाँ पर बात हो रही है। और चार सप्ताह के अंदर उक्त वादों को अंतिम रूप से निस्तारित कराने का प्रयास करें ताकि माननीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्देशानुसार उक्त प्रकरण से संबंधित विभिन्न रिट याचिकाओं से माननीय उच्च न्यायालय द्वारा पारित आदेशों से माननीय सर्वोच्च न्यायालय को अवगत कराया जा सके। यानी इसमें जो भी निर्णय आएगा, आउटकम आएगा, उससे हम बाईस मार्च को सुप्रीम कोर्ट को अवगत करा देंगे। अतः आपसे अनुरोध है कि कृपया उपयुक्त अनुसार वस्तु स्थिति से अवगत होते हुए यथोचित कार्रवाई करने तथा आयोग को भी उचित मार्गदर्शन प्रदान करने का कष्ट करें, जिसके तहत ही आपको पता है राजस्व विभाग को कहा गया था स्व विवेक से निर्णय लें और उन्होंने जो नियुक्ति पत्र वितरण समारोह है उसको कैंसिल कर दिया था। तो ये पूरा पत्राचार है जो आयोग की तरफ से भेजा गया, जो रिकमेंडेशन दी गई आयोग के वकील के द्वारा जो कि एम आर शमशाद है, और उसके अलावा जो सरकार की तरफ से भी वकील थे कि ये वैकेट नहीं हुआ है या पास नहीं हुआ है जो स्टे था इसकी वजह से आपका आगे की कार्रवाई नहीं की गई। लेकिन ये चीज़ ठीक है, लखनऊ बेंच में भी जो केस थे उनमें भी लगातार सुनवाई यानी आपकी होगी अब, तो जैसे ही होगा कुछ भी तो मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल 22 मार्च तक तो अब इसमें ज़्यादा कुछ होना है नहीं, तब तक तो हमें वेट करना ही पड़ेगा। जो वहाँ पर हम आयोग भी गए, वहाँ पर गए थे, माफ़ कीजिए, राजस्व परिषद, वहाँ पर भी यही बात आई थी कि आप न्यायालय में अपनी लड़ाई लड़िए, वहीं पर ही हमें कुछ ना कुछ रिलीफ इससे मिलेगा। तो ये एक लेटर था पूरा, टेलीग्राम ग्रुप में भी डाल दूंगा, आपको अगर कहीं शेयर करना हो तो आप शेयर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.